ये चार तस्वीरें पर हम आपको दिखा रहे हैं अमरसर, संग्रूर, मोहाली और ग्रिटन राइड़ा की जहांपर ट्रैक्टर के साथ ये किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जो चुके राकेश टिकैत उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके एक हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आई वे भी दिल्ली के हैं सरकार बाचित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रथ होगी फेरा जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुखी करो और कियो अपने आप भी हो यह आप क्या चेतावनी दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मंचा पर भी सवाल उठाएंगे अब के हाथ में इस ट्रेक्टर की स्टियरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो यह जो दिल्ली की तरफ ट्रेक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है यह आपका बस यह मकैना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जाने की तैयारी नहीं अभी नहीं हमारी जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इसमें हरियाना बॉर्डर पर पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा कि यह कोल है कि हम एक बार हाइवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कू पर आज टेक्टर है वहाँ पर और उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बातचीत कर रही है तो हमारा यह मानती है तो आगे क्या आपकी रनीती है ये पॉलिटिकल विरोध करेंगे क्योंकि कई सारे जो सरकार से जुड़े हुए दल है उनका विरोध गाउं में अमरा कुछ नहीं है कि क्योंकि हमारे साथ में आप यह सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी है तुम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए किसाम संक्ठन को अपने आंदोलन पर द्यान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन में हमारे साथ में है तो पुल मिलाकर के अर्फिता आशुतोष और राजीव यह जो यहाँ पर ट्रैक्टर पर हम इसमें चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मांग तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी टिकेस आप करें कि यहां से 169 किलोमेटर का बोर्ड दिखा रहा है जो मील का पत्थर है वो 169 किलोमेटर दिखा रहा है तो अगर ज़रूरत पड़ी तो 169 किलोमेटर ही दूर है यहां से दिल्ली लेकिन हम कभी भी पूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफ्तार बढ़ा दिदिली की तरफ को हमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुती से चले ऐसा क्यों बंजर जमीन हो तो फोर भाई फोर काम करें दिली के बेरिया लोग तो फोर भाई फोर तो तोड़ें यह पतार है ट्रेक्टर की जो हम आपको दिखा रहे हैं अपने तस्वीरों के जरिये कि यहाँ पर जो अलग अलग किसान जो संगठन के लोग हैं उन्होंने अपने ट्रेक्टर को एक कतार में लगाया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इस समय कतार दिखा सकते हैं कि ट्रेक् उसके उपर इस समय खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरहिके से बंद है और आखे स्टिकेट खुद स्टियरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नित्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहां सीधे बॉर्डर पे और दिली 119 कि यह लिखना हो ना बॉर्ड दिखाओ आ आपके कैमरा बढ़िया देखता है ने आज तक का कैमरा है वो दुनिया देखती है यहां से दिखाना चाहूंगा कोशिश करेंगे हमारे कैमरा में जो अविस्येक है अलाकि ट्रैक्टर पर हैं तो वो दिखाएंगे कि जो दिली की दूरी है यहां सामने बोर्ड लगा मारकुणा लेकिन बोग के रहे थे किसानों ने कहा था कि ट्राफिक की कोई दिखकत नियूगी लोगों को दिखकत नियूगी लेकिन वहां तो ऐसा लगता mówi णिट कि कई सारे लोगों को तुछाने में डिक्कत locis की लोग आते लोग देखें यह नया ट्रेंड है रास्ते जाम करने की जोड़ती नहीं तो इनका खाने पीने का बंडाला का इंद्याम करो दिली के देखो खाली पुरा ट्रेफिक एक तरफ से ट्रैफिक चल रहा है एक तरफ ट्रैफिक जाम अब एक ट्रैक्टर खड़े हैं तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को यह दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिली का क्यों रोके हैं दिली का सरकार का का रूप करूब अंकर आच तो सरकार के खिलाफ चलाएंगे आं Lambda मीं चुनाव है आज तक के सारे दर्शक देख रहे हैं लाखों करोडों दर्शक देखते हैं तो उनको भी तो बताएंगे आप हाँ वे देखुजा सरकार क्या क्या कर रही हो देखुजा सब पर वार सब पाएगा यह गुल मिला करके कह रहे हैं कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारा साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिल्ली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनाव आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनाल फिराल जुड़े रहे है फोरण आपका रूख करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्वा निकाने के कोशिश थी वहाँ भी किसानों का अंदोलन कई देशों में चल रहा है लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सड़कों पर ये ट्रक्टर मार्च के तस्वीरें यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गैरेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि म मांग है कि भारत विश्व वियापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारतिय किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दुनिया का हर देश जो प्रतनिधित्व करता है जो सदस्य है वर्ल्टेड और्गनाईजेशन का उसकी बाध्यताएं हो जाती है जब खासकर फ्री ट्रेड की बात होती है ताकि बेरोग टोग जो है बाजार चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारतिय किसानों को ऐसा लगता है कि अगर इसम ये उसके खिलाफ किसान जो है सड़कों पर ट्रक्टर मार्श निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान जैसी जो कुछ किसान लेता है वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं ट्रक्टर पर एड निकाल रहे हैं और फिलहाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस वे के पास लोकेंदर के साथ मैं आश्य से तौर पर उनका कहना है कि उनकी मांगों को माना जाना चाहिए यह चार तस्वीरें पर हम आपको दिखा रहे हैं अम्रसर संग्रूर मोहाली और ग्रेटर नॉयडा की जहां पर ट्रेक्टर के साथ यह किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरो योजना क्या रहने वाली है बिल्कुल अर्पिताई समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहां पर जो एक सांकेतिक ट्रेक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाइवे नेशनल हाइवे उस पर ट्रेक्टर उतारा गया है राकेश यह बत दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आई वे भी दिल्ली के हैं सरकार बाच्चित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रत होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह कि किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो यह आप क्या चेतावनी दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मंशा पर भी सवाल उठाएं चुनाव में हम अभी नहीं जा रहे हैं कि चुनाव में हम जा रहे हैं लेकि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे चुनाव में हम जा रहे हमारा तो आप तो 14 मार्च का प्रोग्राम अब इस बहुत है और उसका है। आपके हाथ में इस ट्रैक्टर की स्टेरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो यह जो दिल्ली की तरफ ट्रैक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है। यह आपका बस यह कहना है कि हम जरूरत पढ़ी तो जा तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए जिस तरह से हर्याना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हर्याना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाँ पर और उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बाचीत कर रही है तो हमारा यह है कि सरकार अपना बाचीत करें उस कमेटी से भी बात करें जो चिज्जे हैं उसका समधाद निकाल ले है लाठी गोली से आप किसान को दबा नहीं सकते है अगर सरकार नहीं मानती है या कुछ नहीं करती है तो आग कि सारे जो सरकार के से जुड़ेवे दल हैं उनका विरोध गाउंगों में हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग यह खड़ा ट्रेक्टर पे यह सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए कि सामसंक्ठन को अपने आं संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मांग तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहें तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी दिल्ली 159 उसामना आप बोड देखोगे 169 किलो मीटर है आपको बोड दिखाते हैं पहले दिल्ली के चलो कि यहां से 169 किलो मेटर का बोड दिखारा है जो मील का पत्थर है वो 169 किलो मेटर दिखा रहा है तो अगर ज़रूरत पड़ी तो 169 किलो मेटर ही दूर यहां तो हम कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफ्तार भी बढ़ा दिए तरह दिली की तरफ को हमारे ट्रैक्टर बहुत मजबुती से चले हैं ऐसा क्यों थे बंजर जमीन हो तो फोर पाई-फोर काम करें दिली के बेरियन हो तो फोर पाई-फोर तो आया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इस हमें कटार दिखा सकते हैं कि ट्रैक्टरों की कतार यह जो दिली को जोडने वाली हरिद्वार दिली हाइवे है उसके ऊपर इस हमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरहीके से बंद है और आखे इस टिकेट खुद का नेत्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहां सीधे बॉर्डर पे और दिली एक सो उन्सक्त कि यह लिखना हो ना बोर्ड दिखाओ आपके कैमरा बढ़िया देखता है आज तक का कैमरा है वो दुनिया देखती है तो बिलकुल मैं यहां से दिखाना चाहूंगा करेंगे हमारे कैमरा में जो अविश्यक है अलांकि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिल्ली की दूरी है यहां सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किरोमीटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर है यह प्रदर्शन की तस्वीर और यह कह रहे हैं कि दिल्ली अभी सिर्फ खड़े हैं तो लोगों को दिकत हो रही होगी है विल्कुल दिक्कत हो रही है क्योंकि ट्रैक्टर को खड़ा किया गया है और एक तब से यह भी पूछ लेते हैं राके कई सारे लोगो को दिक्कत भी हो रही है और ज intéressant यह वहाँ नोईडम भ его वह है उसमें दिकत चैनल 8 वालों को जोड़ा स्था था हम रासते जाम करते हमने ने दिखातने हैं शड़क पगढे हम बहुकर देखो पॉकरत लिहां और ऑतँ जाते लोग देखें है यह निए ट्रेंड है रास्ते जाम करने की जोरूति नहीं खोलो इन passion पीने का बंडा रखा इंध्याम करो हbed 309 तर ट्रैविक चल रहा है एक तेफिक जांग एक कर घ सक्रैक्टर घिला खड़े तो सरकार के खिलाव चलाएंगे और चुनाव है न चुनाव के वक्त भी कहेंगे कैशमें ज्यादा सरकार के हाथ अफ़ए तो सब जंता को पता है इसको क्या करना सब हाए機 कुछ को आपका एक आप तो अप उसर links देंगे लिए तो उनकों में बताना ने पर लोगों को बताए जाएगा समर्तुकों को बताए जाएगा आने वाले समें में घंडीती बदेल भी सकती है 14 मार्च को दिल्ली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनाव आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनाल फिराल जुड़े रहे हैं फोरण आपका रुक करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्रा निकालने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रूक लिया गया लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सडकों पर ये ट्रक्टर मार्च के तस्वीरें यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारतिय किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दुनिया का हर देश जो प्रतनिधित्व करता है जो सदस्य है वर्ल ट्रेड और्गनाइशन का उसकी अपनी बाध्यताएं हो जाती है जब खासकर फ्री ट्रेड की बात होती है ताकि बेरोक टोक जो है बाजार चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्योंकि उसके उपर बाध्यता हो जाएगी Free Trade Agreement की और विश्वयापार संगठन की तो कहीं न कहीं Subsidies उसकी कम हो जाएगी सरकार से किसानों को जो मदद मिलती है वो कम हो जाएगी और इसलिए उसके खिलाफ किसान जो है सड़कों पर ट्रक्टर मार्श निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल्ट ट्रेड और्गनाजिशन क्या है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारति किसान यूनियन जैसी जो कुछ किसान नेता है वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं और फिल्हाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस वे के पास लोकेंदर के साथ मैं आश्यतुश मिश्रा आज तक अब बात किस्तानों के करते हैं कि किसान अपने आंदोरन को लेकर आब आके बढ़ रहे हैं अम्रसर, संग्रूर, मोहाली और ग्रिटर नॉइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ यह किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल, हमाई सायोगी इस वक्त जुट चुके राकेश टिकैत उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल, पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर हैं और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आई-वे भी दिल्ली केई हैं सरकार बाच्चित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रथ होगी फेरा जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुख ही करो और क्यों अपने आप भी हो तो यह आप क्या चेतावनी दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मन्शा पर भी सवाल उठाए चुनाव में हम अभी नहीं जा रहे हैं कि चुनाव में हम जा रहे हैं लेकि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे चुनाव में नहीं हम जा रहे हैं दिल्ली के चुनाव सा पहले हम जा रहे हो नहीं हमारे तो आप तो चोदा मार्च का प्रोग्राम में एक दिन का है बगैर और उसका है अभी आपके हाथ में इस ट्रैक्टर के साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़ेंगे संचना कि पाइवी प्रेक्टर लगाएंगे जो किसानूं के साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हर्याना पुलिस ने सरकार ने करा है और आज भी आप देखोगे के हर्याना की सड़कूं पर आज ट्यक्टर है वाब है और उनका मुमेंट है तो चला हुआ है उनकी कमेटी है तो सकार निकाल ले लाठी गोल इस आप किसान को द्बा नहीं सकते है क्या आपकी रहते हैं क्योघत का प्रोग्राम है का अपना प्रोग्राम में हम 14 तारेक को मेंट ही ए वाठी है ऐड कुछ होना नहीं है पॉलिटिकल विरोध भी करेंगे क्योंकि कई सारे जो सरकार से जुड़े वे दल है उनका विरोध गाउँ में? हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग ये खड़ाज टेक्टर पे ये सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पॉलिटिक से दूर रहना चाहिए किसान संक्ठन को अपने आंदोलन पर द्यान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन हमारे साथ में हैं तो कुल मिला करके अर्फिता आशुतोष और राजीव ये जो यहाप पर ट्रैक्टर पर हम इस समय चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मांग तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी यहाँ से 169 किलो मिटर का बोर्ट दिखा रहा है तो अगर ज़रूरत पड़ी तो 169 किलो मिटर ही दूर है आते वह कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रेक्टर की रफटार भी बढ़ा दिए कि तरफ मारे ट्रैक्टर बहुत मजबुति से चले हैं ऐसा क्यों कि बंजर जमीन हो तो फोर भाई फोर काम करें दिली के भी एलो तो फोर भाई फोर तो तोड़े हैं ऐसा पर जो अलग अलग किसान जो संगठन के लोग हैं उन्होंने अपने ट्रैक्टर को एक कतार में लगाया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इसमें कतार दिखा सकते हैं कि ट्रैक्टरों की कतार यह जो दिल्ली को जोड़ने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इसमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफ आपके camera बढ़िया देखता है आज तक का camera है वो दुनिया देखती है तो यह यहां से दिखाना चाहूँगा कोशिष करेंगे हमारे camera लोगों को दिक्कत हो रही होगी तो बिल्कॉल दिक्कत हो रही है क्योंकि ट्रैक्टर को खड़ा किया गया है और एक तब यह भी पूछ लेते हैं किसी को कोई दिक्कत नहीं तो होगी नएक रास्ता हम था नहीं करते हम इने क्या होता है परदरसना क्या होता है चाहीं हो तरफ से ट्रैफिक चल रहा है एक तरफ ट्रैफिक जाम अब एक ट्रैक्टर खडए है तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को यह दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली का तो तो सब जंता को पता है किसको क्या करना सब पता कि लेकिन नित्र तो आपका है तो आप तो गाइडन्स देंगे लगा क्या करें ले गुल मिला करके कह रहे हैं कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताये जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारह साफ है कि आने वाले समय में गडी बदल तो जैसे जैसे चुनावाए आते जाएंगे यह जो किसानों का अंदोलन है और जेवर में भी ट्रक्टर यात्रा निकाने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रोक लिया गया अपने सयोग याशितोष मिश्ट्रा की एक रिपोर्ट दिखाते हैं जेवर से देखें पश्ची मुत्र प्रदेश के सेकड़ों किसान इस समय सडकों पर है रिट्रक्टर मार्च की तस्वीरें आपको यूरोप की याद दिला रहे होंगे वहाँ भी किसानों का अंदोलन कई देशों में चल रहा है लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सडकों पर ये ट्रक्टर मार्च की तस्वीरें यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारतिये किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दुनिया का हर देश जो प्रतनिधित्व करता है जो सदस्य है वर्ल्ट ट्रेड और्गनाइशन का उसकी अपनी बाध्यताएं हो जाती है जब खासकर फ्री ट्रेड की बात होती है ताकि बेरोक टोक जो है बाजार चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्यूंकि उसके उपर बाध्यता हो जाएगी फ्री ट्रेड अग्रिमेंट के और विश्व व्यापार अधन की तो कहीं न कहीं सबसीडी उसकी कम हो जाएंगी सरकार से किसानों को जो मदद मिलती है वो कम हो जाएगी और इसलिए उसके खिलाफ किसान जो है सड़कों पर ट्रक्टर मार्श निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्र करें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रस वे के पास लोकेंदर के साथ में आश्यतुश मश्रा आज तक बात किस्तानों की करते कि किसान अपने आंदोरन को लेकर आखे बढ़ रहे हैं आज सांकेतिक रूप पर उन्होंने अपने ट्रक्टर्स को हाईवेस पर खड़ा कि जहां पर ट्रेक्टर के साथ ये किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जो चुके राकेश टिक है तो उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उत्राखंड उत्र प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आई वे भी दिल्ली के हैं सरकार बाचित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रथ होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो यह आप क्या चेताव नहीं दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुना अब दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे तुना नहीं हम जा रहे हम तो 14 मार्च का प्रोग्राम में एक दिन का है बगएर ट्रेक्टर के बगएर उसका है अभी आपके हाथ में इस ट्रैक्टर की स्टियरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो ये जो दिल्ली की तरफ ट्रैक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है ये आपका बस ये में कहना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जाने की तैयारी नहीं अभी नहीं हमारी जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इस समय हरियाना बॉर्डर पर पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो ये बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा कि ये कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाब है और उ साथ सेयं जो स समधाद निकाल ले लाटी गोली से आप किसां को दबा नहीं सकते हैं अगर सरकार नहीं मानती है तो आगे क्या आपकी रणीती है का अपना प्रोग्राम है हम 14 तारिक को हमारी means कीड़ की अप दो चुनाव आगि आप कुछ होटेat का पाना नहीं है पॉलिटिकल विरोध भी करेंगे क्योंकि कई सारे जो सरकार के से जुड़े वे दल है उनका विरोध गाउओं में? हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग ये खड़ाए टेक्टर पे ये सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पॉलिटिक से दूर रहना चाहिए किसान संग्ठन को अपने आंदोलन पर द्यान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन हमारे साथ में हैं तो कुल मिला करके अरफिता आशुतोष और राजीव ये जो यहाँ पर ट्रैक्टर पर हम इस समय चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मान तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी दिल्ली 159 वो सामना आप बोड देखोगे 169 किलो मिटर है आपको बोड दिखाते हैं पहले दिल्ली के चलो क्यां तो यहां से 169 किलो मिटर का बोड दिखा रहा है जो मील का पथर है वह 169 किलो मिटर दिखा रहा है तो अगर जरूरत पड़ी तो 169 किलो मिटर ही दूर है कज़ब कर जाएंगे और अपनी ट्रेक्टर की रफटार भी बढ़ा दिया बढ़ा दियुक्ति दिली की तरफ को हमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुती से चले हैं ऐसा क्यों कि बंजर जमीन हो तो फोर फाई-फोर काम करें दिली के बेरिये लो तो फोर फाई-फोर तो और एक कतार में जो आपको हम इसमें कटार दिखा सकते हैं कि ट्रेक्टरों की कतार यह जो दिल्ली को जोडने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इसमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरही के से बंद है और आके इस टिकेट खुद स्टीरिंग को कोशिश करेंगे हमारे कैमरा में जो अविस्येक है अलाकि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिल्ली की दूरी है यहां सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किरो मिटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर है यह प्रदर्शन की तस्वीर और यह कह रहे हैं कि दिल्ल दूर भी नहीं है तो दिल्ली हम जाने से संकोच भी नहीं करेंगा लेकिन बहुत कह रहे थे किसानों ने कहा था कि ट्राफिक की कोई दिक्कत नहीं होगी लोगों को दिक्कत नहीं होगी लेकिन वहां तो ऐसा लगता है कि पूरा मार्क बादी थे ट्रैक्टर ही ट्रैक्ट इसे को को दिक्कत नहीं होगी और वाम दैद्ज को क्मड़ जी करते हम इने दिखाते हैं कि हम सडक पढ़े वह हमको भी देखो परदरसन क्या होता है परदरसन यह होता है कि लोग आते जाते लोग देखें यह नया ट्रेंड है रास्ते जाम करने की जोरुती नहीं खोलो तो इनका खाने पीने का बंडारा का इंद जाम करो दिली के देखो खाली पड़ा पूरा ट्रेफिक तो यह कहना है कि एक तरफ से ट्रैफिक चल रहा है एक तरफ ट्रैफिक जाम अब एक तरफ ट्रैक्टर खड़े है तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को ये दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली क्यों रोक हैं दिल्ली का रास्ता सरकार का रोक हैं रास्ता तो सरकार के खिलाब चलाएंगे और कहीं के खिलाब चलाओंगे आंदोलन चुनाव है ना तो चुनाओं के वक्त भी कहेंगे क्या कि अब इस हमें ज्यादा सरकार के हाथ आप मरोड़ वो तो सब जंता को पता है कि इसको क्या करना सब पताए देख तो आपका है तो आप तो guidance देंगे मेरे क्या करेंieso पता देंगे टाइम पर बताओंगे जं़ तक के सारे दर्षक देख रहे लाखो करोड़ों दर्षक देखते हैं तो उनको भी तो बताएंगे आप आवे देखुजा सरकार क्या क्या कर रही हो देखुजा सब पर वार सब पाएगा यह यह कुल मिला करके कह रहे हैं कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी जरूरत न किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग नय तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनल फिराल जुड़े रहेगे फोरण आपका रूख करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्वा निकाने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रूख लिया गया अपन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सडकों पर ये ट्रक्टर मार्च के तस्वीरें यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व वियापार संगठन से और जो फ्री ट्रे का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्योंकि उसके उपर बाध्यता हो जाएगी फ्री ट्रेड अग्र शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल ट्रेड और्गनाजिशन क्या है, फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान युनियन जैसी जो कुछ किसान लेता हैं, वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं, ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं, और फिल्हाल ये तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस वे के पास लोकेंदर के साथ मैं आज तो श्मश्रा आज तक अब बात किसानों के करते हैं कि किसान अपने आंदोरन को लेकर अब आके बढ़ रहे हैं, आज सांकेतिक रूप पर उन्होंने अपने ट्राक्टर को हाईवेस पर खड़ा किया है, आके बढ़ने की कोशिश कर रहे थे और ये सीधे तोर पर उनका कहना है कि उनकी मांगों क को माना जाना चाहिए, ये चार तस्थीरे पर हम आपको दिखा रहे हैं, अमरसर, संग्रूर, मोहाली और ग्रेटर नॉइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ ये किसान जो है, वो पहुच रहे हैं, अपने प्रदर्शन को, अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल, हमाई सायोगी इस वक्त जुट चुके राकेश टिकैत, उनके साथ मौजूद हैं, खुमार कुनाल पर पूछिए, आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली? बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर हैं, और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है, आपको बताएं कि सारे जो भी हाईवे है, नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है, राकेश यह बताईए कि क्या आगे की य दिल्ली जब चाहेगा जब आजाएगा, यह आईवे भी दिल्ली के हैं, सरकार बाच्चित से समधान निकाल ले, दिल्ली पहले भी आए, दिल्ली जो रत होगी फेर आजाएंगे, लेकिन हमारा यह है कि क्यों किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो, यह आप क्या चेतावनी दे रहें हैं सरकार को, क्योंकि चुनाव है, इसलिए आपकी मंशा पर भी सवाल उठाएंगे, लेकि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे, चुनाव मान्वानी हम जा रहे हैंगे, चुनाव सा पहले हम जा रहे हो, हमारा तो अब तो 14 March का प्रोगराम में एक दिन का है बगेर ट्रेक्टरों के बगेर उसका है अभी आपके हाथ में इस ट्रेक्टर की स्टियरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो यह जो दिल्ली की तरफ ट्रेक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है यह आपका बस यह कहना है क्य उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा यह कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हर्याना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हर्याना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाँ पर और उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बाचीत कर रही है तो हमारा यह के सरकार अपना बाचीत करें उसका समधाद निकाल ले है लाठी गोली से आप किसान को दबा नहीं सकते हैं अगर सरकार नहीं मानती है या कुछ नहीं करती है तो आगे क्या आपकी सब्सक्राइब करेंगे क्योंकि कई सारे जो सरकार के से जुड़ेवे दल है उनका विरोध गाउओं में हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग यह खड़ा ट्रेक्टर पर यह सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी है तो हम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए किसाम संक्ठन को अपने आंदोलन पर द्यान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन हमारे साथ में है तो कुल मिला करके अर्फिता आशुतोष और राजीव यह जो यहापर ट्रेक्टर पर हम इ सामना बोड देखोगे चलो हम कभी विंख कर जाएंगे और अपनी ट्रेक्टर की रफ्तार भी बढ़ा दिया दिली की तरफ को अमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुती से चले हैं ऐसा क्यों बंजर जमीन हो तो 4x4 काम करें दिल्ली के बेरियन हो तो 4x4 तो तोड़े ही है यह कतार है ट्रैक्टर की जो हम आपको दिखा रहे हैं अपने तस्वीरों के जरिये कि यहाँ पर जो अलग अलग किसान जो संगठन के लोग है उन्होंने अपने ट्रैक्टर को एक कतार में लगाया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इसमें कतार दिखा सकते हैं कि ट्रेक्टरों की कतार ये जो दिल्ली को जोडने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इसमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरही के से बंद है और आखेस टिकेट खुद स्टियरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नेत्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहां सीधे बॉर्डर पे और दिल्ली एक सो उनसाट किलोमेटर यह लिखाएंगे कि जो दिल्ली की दूरी है यहां सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किलोमेटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर यह प्रदर्शन की तस्वीर और यह कह रहे हैं कि दिल्ली अभी नहीं जा रहे है लेकिन दिल्ली दूर भी नहीं है तो दिल्ली हम जाने से संकोच भी नहीं करेंगा लेकिन बहुत कह रहे थे किसानों ने कहा था कि ट्राफिक की कोई दिक्कत नहीं होगी लोगों को दिक्क पिल्कुल दिक्कत हो रही है क्योंकि ट्रैक्टर को खड़ा किया गया और एक तब यह भी पूछ लेते हैं राके जी कई सारे लोगों को दिक्कत भी जैसे दिल्ली जाने में दिकत भी तो इसको दिकत नहीं होई यह वहाँ नुएड़ें में बैटे हुए उसमें दिकत चैनल वारों को जो ढूरी हो योगी किसी को कोई दिकत नहीं तो होगी ना एक दास्ता अगर बंद है तो देखा कितना बढिया चला देखो पठापट चला रास्ता हम रास्ते जाम नहीं करते हम इने दिखाते हैं कि हम सटक जानको निएक से ट्राइफिक चल रहा है अश्लाव को दिक्त नहीं है इसलिए लोगों दिखानी की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता एडिलिखा करा सरकार की खिलाफ चलाएंगे तो आपका है तो आप तो गाइडेंस देंगे ताल आउगी बता देंगे टाइम पर बताओंगे है जब आओं आज तक के सारे दर्षक देख रहे हैं लाखों करोडों दर्षक देखते हैं हैं उनकों बताएंगे आप आप अव देखुड है सरकार क्या किया कर रहे हैं पहले helps पाएगा अपो यह अगुल्मिला करके कह रहे हैं क्यां की जो हमें बताना है वक्त अने पर लोगों को बताये जाएगा समर्थकों को बताये जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारा साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है चौदा मार्च को दिल्ली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनाव आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनाल फिराल जुड़े रहे हैं फौरण आपका रुक करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्रा निकाने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रोक लिया गया अपने सहयोग याशितोश मिश्रा की एक रिपोर्ट दिखाते हैं जेवर से देखे पर ये ट्रक्टर मार्च के तस्वीरें यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारते किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दुनिया का हर देश जो प्रतनिधित्व करता है जो सदस्य है वर्ल्ट्रेड और्गनाइशन का उसकी अपनी बाध्यताएं हो जाती है जब खासकर फ्री ट्रेड की बात होती है ताकि बेरोक टोक जो है बाजार चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुन कििने कहीं सबसीडी उसकी कम हो जाएंगी सरकार से किसानों को जो मदद मिलती है वो कम हो जाएगी और इसे लिए उसके खिलाफ किसान जो है सडकों पर ट्रक्टर मार्च निकाल रहे हैं हालां कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे की साहिश पंचानबे क्रति सब्सक्राइब करते कि किसान अपने आंदोरन को लेकर आके पढ़ रहे हैं आज सांकेतिक रूप पर उन्होंने अपने ट्राक्टर्स को हाईवेस पर खड़ा किया है आके बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और यह सीधे तौट पर उनका कहना है कि उनकी मांगों को माना जाना यह चार तस्पीरें पर आपको दिखा रहे हैं अमरसर, संग्रूर, मोहाली और ग्रिटर नॉइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ यह किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जुक्त राकेश टिकाट उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि तारे के सारे जो भी हाईवे नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आईवे भी दिल्ली के हैं सरकार बाचीत से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रथ होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो यह आप क्या चेताव नहीं दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुना लेकिन दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे चुनाओं में नहीं जा रहे हम तो 14 मार्च का प्रोग्राम में एक दिन का है बगएर ट्रेक्टर के बगएर उसका है अभी आपके हाथ में इस ट्रैक्टर की स्ट्रीरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल हुआ है यह आपका बस यह में कहना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जाने की तैयारी नहीं अभी नहीं हमारी जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इस समय हरियाना बॉर्डर पर पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए स्यूक्त मोर्चा कि यह कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाब है और उ उनका मुमेंट है वो चला हूँ है उनकी कमेटी है तो सरकार से बात चीत करी तो हमारा यह एक सरकार अपना बात चीत करते वी बात कर नहीं Чक्ष में करती है तो आगे क्या आपकी रणनीती है का अपना प्रोग्राम है हम 14 तारिक को हमारी मीटिंग है यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मान तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहें तो यह दिल्ली की तरफ देली जीजिए 159 वह सामना बोट देखोगे Horizon 69 किデृवे जा तो अंगर ज़रूरत पढ़ी 169 कि दूर रहे हाथ दिल्ली लेकी 뒤에 भी कूझ कर जाएंगे और अपने ट्रैक्टर की रफ्टार भी बढ़ा लिए दिले के तरफ को हमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुती से चले ऐसा क्यों एक बंजर जमीन हो तो संगठन के लोग है उन्हों ने अपने ट्रेक्टर को एक ट्रेक्टर दिखाया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इसमें कतार दिखा सकते हैं कि ट्रेक्टरों की कतार यह जो दिल्ली को जोड़ने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इसमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरहिके से बंद है और आखे स्टिकेट कैमरा है वो दुनिया देखती है यहां से दिखाना चाहूंगा कोशिश करेंगे हमारे कैमरा में जो अविस्यक है अलांकि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिल्ली की दूरी है यहां सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किरोमेटर दिखा रहा है तो यह दिक्कत नहीं होगी लोगों को दिक्कत नहीं होगी लेकिन वहां तो ऐसा लगता है कि पूरा मार्ग बाद ही था ट्रैक्टर री ट्रैक्टर नजरा रहे हैं कई जगों पर ट्रैक्टर सिर्फ खड़े हैं तो लोगों को दिक्कत हो रही होगी बिल्कुल दिक्कत हो रही है क्योंकि ट्रेक्टर को खड़ा किया गया है और एक तप से यह भी पूछ लेते हैं राकेज जी कई सारे लोगों को दिक्कत भी हो रही है जैसे दिल्ली जाने में दिक्कत भी यह वहां दिखते हुरे हैं तो होगी ना एक रास्ता अगर बंद तो बेंगद था हम रास्ते जाम नहीं करते हैं हम इन दिखाते है कि हम सड़क पो धर हमगों को वी दिखो पर्दर्सन क्या होता है यह होता है कि लोग आते जाते लोग देखें यह नहीं है राष्टे जाम करने की जोरतीनी खुलो तो इनके खाने पीने का बंडा रगा इंद दिलिका दैखो काली बड़ा पूरा त्रेफिक त्रेफिक चल रहा है एक तरफ ट्रेफिक जाम अब एक तरफ ट्रेक्टर खड़े है तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को यह दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली का रास्ता सरकार क है popped अब इसमित ज्यादा सरकार के हात अब ओ तो सब जंदा को सब पता है किषको क्या करना सब पताई लेकिन नेत्रित वह तो आप का है तो आप्टाईन्स में benा क्या युण लोगी बता देंगे टाइम पर बताओंगे आज तक के सारे दर्शक देख रहे हैं लाखों करोड़ों दर्शक देखते हैं तो उनको भी तो बताएंगे आप आवे देखुजा सरकार क्या क्या कर रहे हो देखुजा सब पर वार सब पाएगा यह गुल मिला करके कह रहे हैं क्या कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारा साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनावा आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तौर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनाल फिराल जुड़े रहे हैं फौरण आपका रूख करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्वा निकालने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रोक लिया गया अपने सयोग या शितोश मिश्रा की एक रिपोर्ट दिखाते हैं जेवर से देखिए प्रण की मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारतिये किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दुनिया का हर देश जो प प्रण की खिलाप जाता है और क्योंकि उसके उपर बाध्यता हो जाएगी फ्री ट्रेड अग्रिमेंट की और विश्व व्यापार संगठन की तो कहीं न कहीं सबसीडी उसकी कम हो जाएगी सरकार से किसानों को जो मदद मिलती है वो कम हो जाएगी और इसलिए उसके पर ट्रक्टर मार्श निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल्ट रेड ऑग्नाजिशन क्या है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान यूनियन जैसी जो कुछ किसान नेता है वो अपने समर्थकों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं और फिलहाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस्वे के पास लोकेंदर के साथ मैं आश्य दूश मश्रा आज तक अमरिसर, संग्रूर, मोहाली और ग्रिटर नॉइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ ये किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जो चुके राकेश टिक है तो उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल जब पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आईवे भी दिल्ली के हैं सरकार बाच्चित से समधान निकाल लए दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रत होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो तो याप क्या diver दे रहे हैं कि चुनाव है इसलिए आपकी मंचा पर भी सवाल उर्ट कर रहे हैं हमारे तो 14 मार्च का प्रोग्राम में एक दिन का है बगैर ट्रिक्त रोंगे बगैर उसका है अभी आपके हाथ में इस ट्रैक्टर की स्टियरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो ये जो दिल्ली की तरफ ट्रैक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है ये आपका बस ये मकैना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जाने की दे रहे तो ये बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुआ है सेयुक्त मोर्चा कि ये कोल है कि हम एक बार हाइवी पर ट्रैक्टर लगाएंगे जो किसानों के साथ में हुआ है वो गलत हुआ है इस तरह से हर्याना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हर्याना की सड़कू पर आज ट्रैक्टर है वहाँ पर और उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बातचीत कर रही है तो हमारा यह है कि सरकार अपना बातचीत करें से भी बात करें जो चीज्जे हैं उसका समधान नि की सकते हैं अगर सरकार नहीं मानती है या कुछ नहीं करती है तो आगे क्या आपकी रणीति है एसकेम का अपना प्रोग्राम है हम 14 तारिक को हमारी मिटिंग है 14 तारिक को अपने फैसले लेंगे हम क्योंकि अब तो चुनाब आगे आपको होना नहीं है पॉलेटीकल वोट देने वाले लोग भी हैं कि तुम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए कि संदेशन को अपने आंदोलन पर द्यान देना चाहिए बहुत लोग है कि वह सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन में हमारे साथ में है तो मिलाकर करके अर्फिता आशुतोष और राजीव यह पर ट्रैक्टर पर हमी समय चल रहे हैं तो यह यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मांग तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी दिल्ली 159 वो सामना बोड देखोगे 169 किलोमेटर है आपको बोड पड़ी तो 169 किलोमेटर ही दूर है आते दिल्ली तो हम कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफ्तार भी बढ़ा दिया दिल्ली की तरफ को हमारे ट्रैक्टर बहुत मजबुती से चले हैं ऐसा क्यों कि बंजर जमीन हो तो फोर बाइफोर काम करें दिल्ल कभी रफ कंपनी ट्रैक्टर को एक कतार में लगाया हुआ है ओर एक कतार में लुख सकते हैं कि ट्रैक्टर की कतार यह जो इल्ली को जोडने ten वाली हरिद्वार दिल्ली हईवे है उसके ऊपर इस समयखणा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरही के से बंद है और आखे स्टिकेट खुद स्टियरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नेत्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहाँ सीधे बॉर्डर पे और दिल्ली यह लिखना हो ना बोर्ड दिखाओ आपके कैमरा बढ़िया देखता है आज तक का कैमरा है वो दुनिया देखती है तो मैं यहाँ से दिखाना चाहूंगा कोशिश करेंगे हमारे कैमरा में जो अविस्येक है अलाकि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिल्ली की दूरी है यहां सामने बौर्ड लगा हुआ है वह 169 किलोमीटर निखा रहा है तक ये तस्वीर ये प्रदर्शन की तस्वीर और ये कह रहे हैं कि दिल्ली अभी नहीं जा रहे है लेकिन दिल्ली दूर भी नहीं है तो दिल्ली हम जाने से संकोच भी नहीं करेंगे मार्ख ल बिल्कुल दिक्कत हो रही है क्योंकि ट्रैक्टर को खड़ा किया गया है और एक तब चैनल वालों को जो रही होगी किसी को कोई दिक्कत नहीं दिक्कत होगी नौख एक दास्ता गर बंध है तो बढ़त अबाएं कि 20 करके लेइं यह तरफ से ट्राफिक चल रहा है एक ट्राफिक जाम एक तरफ ट्रैफिक जांब एक तरफ ट्रैक्टर खड़े है तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को ये दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली का रास्ता सरकार का रोका है रास्ता तो सरकार के खिलाब चलाएंगे आंदोलन चुनाव है लेकिन नित्रित हो तो आपका है तो आप तो guidance देंगे ला समर्थकों को बताए जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारह साफ है कि आने वाले समय में घंडीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनावाते जाएंगे यह जो किसानों का अंदोलन है वो भी जी कुनाल ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीके कुनाल फिराल जुड़े रहेए फोरण आपका रुक करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्रा निकालने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रोक लिया गया अपने सयोग याशितोश मिश्रा की एक इमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सडकों पर ये ट्रक्टर मार्च के तस्वीरें यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत तो विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाह टोक टोक जो है बाजार चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्योंकि उसके उपर निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल ट्रेड ऑगनाजिशन क्या है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान यूनियन जैसी जो क कुछ किसान नेता हैं वो अपने समर्थकों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं और फिलहाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस वे के पास लुके इंदर के साथ मैं आश्य दुश्मेश्रा आज तक अब बात किसानों की करते हैं कि किसान अपने आंदोरन को लेकर अब आके बढ़ रहे हैं आज सांकेतिक रूप पर उन्होंने अपने ट्राक्टर को हाईवेस पर खड़ा किया है आके बढ़ने की कोशिश कर रहे थे और यह सीधे तोर पर उनका कहना है कि उनकी मांगों को म पानी के लिए कि तुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जुचके राकेश टिकैत उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है तो राकेश यह बताईए कि क्या आगे कि योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संधेश देना चाहिए संधेश यह देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जायेगा सबुसर्य और ही जातरी सटीरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो यह जो दिल्ली की तरफ ट्रैक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है यह आपका बस यह में कहना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जाने की तैयारी नहीं अभी नहीं हमारी जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इसमें हरियाना बॉर्डर पर पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा कि यह कोल है कि हम एक बार हाइवी पर ट्रेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुए आ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कूपर आज ट्रेक्टर है वाँ और उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बाचीत कर रही है तो हमारा यह है कि सरकार अपना बाचीत करें उस कमेटी से भी बात करें जो चिज्जे हैं उसका समधाद निकाल ले है लाठी गोली से आप किसान को दबा नहीं सकते है अगर सरकार नही कुछ नहीं करते हैं तो आगे क्या आपकी रणीती है है कापना प्रोग्राम है हम 14 तारिक को हमारी मिटिंग है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग ये खड़या ट्रेक्टर पे ये सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए कि सामसंग कठन को अपने आंदोलन पर दियान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदो दिली की तरफ का है जब चाहें तो ये दिली की तरफ मोर देंगे जी दिली 159 वो सामना बोड देखोगे 169 किलो मीटर है तो अगर जरूरत पड़ी तो 169 किलो मीटर ही दूर है आते दिली लेकिन तो हम कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रेक्टर की रफ्तार भी ब आपको हमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुत्ती से चले हैं ऐसा क्यों कि बंजर जमीन हो तो फोर भाई फोर काम करें दिली के बेरियन हो तो फोर भाई फोर तो तो तोड़े हैं तो यह कतार है जो हम आपको दिखा रहे हैं अपने तस्वीरों के जरिए कि यहाँ पर जो दिली को जोडने वाली हरिद्वार दिली हाइवे है उसके ऊपर इस समय खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरही के से बंद है और आखे स्टिकेट खुद स्टीरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नेत्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहाँ सीधे बॉर्डर पे और दिली एक सो कि यह लिखना हो ना बोर्ड दिखाओ आपके कैमरा बढ़िया देखता है ने आज तक का कैमरा है वो दुनिया देखती है तो बिल्कुल मैं यहाँ से दिखाना चाहूंगा कोशिश करेंगे हमारे कैमरा मेन जो अविस्येक है अला कि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिली की दूरी है यहाँ सामने बौर्ड लगा हुआ है वह 169 किरो मीटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर है यह प्रदर्शन की तस्वीर और यह कह रहे हैं कि दिली अभी नहीं जा रहे है लेकिन दिली दूर भी नहीं तो दिली हम जाने से संकोच भी नहीं करेंगा लेकिन गिसानों ने कहा था कि ट्रफिक की कोई ॆफ्ट नहीं ल어지िके लेकिन वह अब बिल्कुल दिक्त हो रही है क्योंकि ट्रेक्टेखकोर को खढ़ा किया और एक तब कई सारे लोगों को दिक्कत भी होइए जैसे दिल्ली समर्टा बन दें कुर रास्ता हं रास्तेशा इस दिकाते हैं कि हम सड़क पकहरें हमसु भी देखो पार देखो परदरशन चुछार्ण ऐसे होता है। कि कि लोग आते-जाते लोग देखें। यह तरफ देन्थ है रास्ते जाम करने की चुशिए रहा है। तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को यह लाओक कोश़िश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से उटित का जा सकता दिली का लाद, क्यों रोक का रास्ता है, सरकार का रोक कर रास्ता है, तो सरकार के खिलाब चलाओं तो चुनाओ के वक्त भी कहेंगे कि अब इस सम Siz में ज़ादा सरकार के हाथ आप Չडरो पैसा है, उप्सको क्या करना सब पता है। लेकिन नेत्रित तो आपका तो आप तो गाइडेंस देंगे ला क्या करेंगे लागो करोड़ों दर्षक देखते हैं तो उनको भी तो बताएंगे आप आवे देखुजा सरकार क्या क्या कर रहे हो देखुजा सब पर वार सब पाएगा यह गुल मिला करके कह रहे हैं कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी ज़रूरत नहीं है तो इशारा साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिल्ली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनावा आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएग ठीक है कुनाल फिराल जुड़े रहेगे फोरण आपका रूख करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्वा निकालने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रूख लिया गया अपने सयोग आशितोश मिश्रा की एक रिपोर्ट दिखाते हैं जेवर से देखे पश्ची मुत्र प्रदेश के सैकड़ों किसान इस समय सड़कों पर है और ट्रक्टर मार्च की तस्वीरे आपको यूरोप की याद दिला रहे होंगे वहाँ भी किसानों का अंदोलन कई देशों में चल रहा है लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किस तो दूसरी तरफ सड़कों पर ये ट्रक्टर मार्च की तस्वीरें यहाँ इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारत चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्योंकि उसके उपर बाज़ता हो जाएगी फ्री कितानों को या यूं समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल ट्रेड और्गनाजिशन क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान यूनियन जैसी जो कुछ किसान नेता है वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं और फिल्हाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस्वे के पास लोकेंदर के साथ मैं आश्यदुश्मश्रा आज तक अब बात किसानों के करते हैं कि किसान अपने आंदोरन को लेकर अब आके बढ़ रहे हैं आज सांकेतिक रूप पर उन्होंने अपने ट्राक्टर को हाईवेस पर खड़ा किया है आके बढ़ने की कोशिश कर रहे थे और यह सीधे तौर पर उनका कहना है कि उनकी मांगों को माना जाना चाहिए यह चार तस्थीरें पर आपको दिखा रहे हैं अम्रसर संग्रूर मोहाली और ग्रेटर नौइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ यह किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्ट जुचके राकेश टिकैत उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आईवे भी दिल्ली केई हैं सरकार बाच्चित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रथ होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि क्यों किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो तो यह आप क्या चेताव नहीं दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मंशा पर भी सवाल उठाएं चुनाव में हम अभी नहीं जा रहे हैं कि चुनाव में हम जा रहे हैं लेकि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे चुनाव में नहीं हम जा रहे हैं कि चुनाव सा पहले हम जा रहे हो नहीं हमारे तो प्रेक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है यह आपका बस यह में कहना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जाने की तैयारी नहीं अभी नहीं हमारी जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इस समय हरियाना बॉर्डर पर पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा कि यह कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाब है और उ उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बातचीत कर रही है तो हमारा यह के सरकार अपना बातचीत करें उसका समधाद निकाल ले है लाठी गोली से आप किसान को दबा नहीं सकते हैं अगर सरकार नहीं मानती है या कुछ नहीं करती है तो आगे क्या आपकी रन्नीती है बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन हमारे साथ में है तो कुल मिला करके अर्फिता आशुतोष और राजीव यह जो यहाप पर ट्रैक्टर पर हम इस समय चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मान तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी दिल्ली 159 वो सामना बोड देखोगे 169 किलो मिटर है अगर जरूरत पड़ी तो 169 किलो मिटर ही दूर है यहाथ है दिल्ली तो हम कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफ्तार भी बढ़ा दिल्ली की तरफ को हमारे ट्रैक्टर बहुत मजबुत्ती से चल बंजर जमीन हो तो 4x4 काम करें दिल्ली के बेरियन हो तो 4x4 तो तोड़े ही है यह कतार है ट्रैक्टर की जो हम आपको दिखा रहे हैं अपने तस्वीरों के जरिए कि यहाँ पर जो अलग अलग किसान जो संगठन के लोग है उन्होंने अपने ट्रैक्टर को एक कतार में लगाया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इसमें कतार दिखा सकते हैं कि ट्रैक्टरों की कतार यह जो दिल्ली को जोडने वाली हरिद्वार दिल्ली हाईवे है उसके ऊपर इस समय खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरहिके से बंद है और आखे स्टिकेट खुद स्टियरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नित्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहाँ सीधे बॉर्डर पे और दिली 119 किलोगी तो यह लिखे आओ ना बॉर्ड है अला कि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिली की दूरी है यहाँ सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किलोमीटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर है यह प्रदर्शन की तस्वीर और यह कह रहे हैं कि दिली अभी नहीं जा रहे है लेकिन दिली दूर भी नही करेंगे लिकिन बोत कह रहे थे किसानों ने कहा था कि ट्राफिक की कोई द figures and your लेकिन वहां तो ऐसे लगता है कि पुरा मार्क बाती तो और हुप ऑन हरा दो लोगों को दिकत्थ हो रहे होगी तो बिल्कोल दिकत्थ हो रही है क्योंकि ट्रैक्टर को खडा किया गया है और एक तप सब्सक्राइब पूछ लेते हैं राके जी कई सारे लोगों को दिक्कत ले यह वह नोएड़ा में उसमें दिक्त चैनल वालों को जो रोगी होगी किसी को को रिक्कत नहीं यह एक रास्ता अगर बंद है तो देखो कितना कटा लादेको पटापट चलना रास्ता हम रास्ते जाम नहीं करते हम इन्हें दिखाते हैं कि हम सड़क पगढ़े बैं हमको तो इनका खाने पीने का बंदा रहा इंद इन जाम कोरो दिली के देखो खाने पुड़ा पूरा ट्रेफिक चल रहा है एक तरफ ट्रेफिक जांब एक तरफ ट्रेक्टर खड़े है तो इसलिए लोगों को दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली का रास्ता सरकार का रोका है रास्ता का रास्ता तो सरकार के खिलाब चलाएंगे और कहींगे खिलाब चलाओंगे आंदोलन चुनाव है ना तो चुनाओं के वक्त भी कहेंगे क्या कि अब इस हमें ज्या पता है जो तो हुआ क्राइस देंगे जास्पे तक क्यों दीआ सब पता देखते चांवर्थ देख रहे हैं तो उनको वी बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारह साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है चौदा मार्च को दिल्ली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनावा आते जाएंगे यह जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनाल पुर्याल जुड़े रहे हैं फौरण आपका रुक करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्रा निकाने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रोक लिया गया अपने सेयोग याशितोश मिश्रा की एक रिपोर्ट दिखाते हैं जेवर से देखिए पश्ची मुत्यप्रदेश के सेकड़ों किसान इस समय सडकों पर है रिट्रक्टर मार्च की तस्वीरे आपको यूरोप की याद दिला रहे होंगे वहाँ भी किसानों का अंदोलन कई देशों में चल रहा है लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सडकों पर ये ट्रक्टर मार्च की तस्वीरे यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारते किस सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्योंकि उसके उपर बाध्यता हो जाएगी फ्री ट् ट्रक्टर मार्श निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल्ड ट्रेड ऑगनाजिशन क्या है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसा अपने आंदोरन को लेकर अब आके बढ़ रहे हैं आज सांकेतिक रूप पर उन्होंने अपने ट्रक्टर्स को हाईवेस पर खड़ा किया है आके बढ़ने की कोशिश कर रहे थे और यह सीधे तोर पर उनका कहना है कि उनकी मांगों को माना जाना चाहिए यह चार तस्किरे अब आपको दिखा रहे हैं अमरसर संग्रूर मोहाली और ग्रिटर नौइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ यह किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्ट जो चुके राकेश टिकायत उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल जब पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर हैं और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताईए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आईवे भी दिल्ली के हैं सरकार बाच्चित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रत होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो तो यह आप क्या चेतावनी दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मंशा पर भी सवाल उठाए चुनाव में हम अभी नहीं जा रहे हैं कि चुनाव में हम जा रहे हैं लेकि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे चुनाव में नहीं हम जा रहे हैं दिल् दिल्ली की तरफ चल रहे हैं तो यह जो दिल्ली की तरफ ट्रैक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है यह आपका बस यह मा कहना है क्या कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जानी की त्यारी नहीं अभी नहीं हमारी जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इसमें हरियाना बॉर्डर पे पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो ये बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा ये कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाँ पर और उनका मुमेंट है चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बाठीत कर रही है तो हमारा यह है है कि सरकार अपना बाठीत करें से भी बात करें जफ समदान निकाल है लाड़ी गोली से आप किसान को दबा नहीं सब्सक्राइबकित क्योंकि कई सारे जो सरकार के से जुड़े हुए दल है उनका विरोध गाउओं में हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग यह खड़ार ट्रेक्टर पे यह सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए कि सामसंग ठोन को को अपने आंदोलन पर द्यान देना चाहिए बहुत लोग है कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन महारे साथ में तो यहीं संदेश देना चाहते कि अगर सरकार नहीं मांती है तो रुख दिल्ली की तरफ का है, जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ दिल्ली ओन फिप्टी नाइन वो सामना आप बोड देखोगे, तो आपको बोड दिखाते हैं पहले दिल्ली के चलो, तो यह तिकेस आप करें कि यहां से 169 किलो मिटर का बोड दिखा रहा है जो मील का दिल्ली की तरब को हमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुत्ति से चले हैं एसा क्यों कि बंजर जमीन हो तो फोराइस पोर काम करें दिल्ली के पहरीयलों तो बहुराइस तो तोड़ें हैं यह कॉपकर ट्रेक्टर की जो हम आपको कटार दिखा सकते हैं कि ट्रेक्टरों की कटार यह जो दिल्ली को जोड़ने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इस समय खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरही के से बंद है और आके स्टिकेट खुद स्टियरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नेत्रित है यहां से दिखाना चाहूंगा कोशिश करेंगे हमारे कैमरा में जो अविस्येक है अलाकि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दिल्ली की दूरी है यहां सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किलोमेटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर है यह प्रदर्शन की तस् लगता है की पूरामार्क बादी थे ट्रैक्टरी ट्रैक्टर नजर आ्जाये कई जगांसरी करने लोगों को दिक्कत हो रही हो गी बिलकौल दिक्कत ओर यह जोकी ट्रैक्टर को खड़ा किया गया है और एक सब्सक्राइब पूछ लेते हैं राकेज के सारे लोगों को दिक्कत भी ओर्श है जैसे दिल्ली जाने में दिक्कत भी е होगी एक अगर बंद हैं तो देखो कितना बढ़ा चलना देखो पटा पट चलना रास्ता हम रास्ते जाम नहीं करते हैं लोगों को दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली का रास्ता सरकार का रोका है रास्ता का रास्ता तो सरकार के खिलाब चलाएंगे आंदोलन चुनाव है ना तो चुनाव के वक्त भी कहेंगे क्या कि अब इस हमें ज्यादा सरकार के हाथ आप मरो तो सब जंता को पत है ऑड़े ने पिने डिक्षाइंगे तो अपका देंगे गाईडिंस तुम तैम के बता देंगे जब आए मैं आगा कि अ कि pontos देग्रेक्स माज तक सारे दर्शक देक रहे हैं कि नाखों करॉडों दर्श ден तरों काल पटाएंगे आप हाँ वे देखुजा सरकार क्या क्या कर रही हो देखुजा सब वार सब पाएगा यह गुल मिला करके कह रहे हैं कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी ज़रूरत नहीं है तो इशारह साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिल्ली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनाव आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुराल जुड़े रहें फोरण आ देश के सैकड़ों किसान इस समय सड़कों पर है और ट्रक्टर मार्च की तस्वीरें आपको योरोप की याद दिला रहे होंगे वहाँ भी किसानों का अंदोलन कई देशों में चल रहा है लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ स किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दूनिया का हर देश जो प्रतिनिधित्व करता है जो सदस्य है वर्ल्ल ट्रेड ओगनाईजेशन का उसकी अपनी बाध्यताएं हो जाती है जब खासकर फ्री ट्रेट की बात होती है ताकि बेरोक टोक जो है बाजार चल सके बाजा अग्रेट अग्रिमेंट की और विश्व व्यापार संगठन की तो कहीं न कहीं सबसीडीज उसकी कम हो जाएंगी सरकार से किसानों को जो मदद मिलती है वो कम हो जाएगी और इसलिए उसके खिलाफ किसान जो है सड़कों पर ट्रक्टर मार्श निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यूँ समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल्ल ट्रेड औरगनाजिशन क्या है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान यूनियन जैसी जो कुछ किसा जान नेता हैं वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं और फिल्हाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस वे के पास लुके इंदर के साथ मैं आश्य दूश्मश्रा आज तक मोहाली और ग्रेटर नुराइडा की जहां पर ट्रैक्टर के साथ ये किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्श्चन को अपने विरोध को जताने के लिए खुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जुचके राकेश टिकैत उनके साथ मौजूद हैं खुमार कुनाल पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहां पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे है नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश ये बताईए कि क्या आगे की य दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आई वे भी दिल्ली के हैं सरकार बाच्चित से समधान निकाल लए दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रत होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि क्यों किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो यह आप क्या शेतावनी दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मंचा पर भी सवाल उठाएं चुनाव में हम अभी नहीं जा रहे हैं कि चुनाव में हम जा रहे हैं लेकि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे चुनाव में नहीं हम जा रहे हैं दिल्ली के चुनाव स को आपने मोड करके रख्वा हे यह आपका बस यह रहोगा है कि हम जरूरत पड़ी तो जाएंगे अभी जानी की तैयारी नहीं अभी नहीं हमारी हुए जब जाना होगा तो चले जाएंगे काई साही सारे वह गलत हुआ है कि इस सरे से हर्याना पुलिस दे सरकार ने कर आ है वह ऑफ गलत है ऑज भी आप कि हरी आप कि बात चीत कर रही है तो हमारा यह के सरकार अपना बात चीत करें उसका समधाद निकाल ले लाठी गोली से आप किसान को दबा नहीं सकते हैं अगर सरकार नहीं मानती है या कुछ नहीं करती है तो आगे क्या आपकी रणीती है स्केम का अपना प्रोग्राम हैं हम 14 तारिक को हमारी मिटिंग है 14 तारिक को अपने फैसले लेंगे हम क्योंकि आप चुनाब आगे आप कुछ होना नहीं है पॉलिटिकल विरोध भी करेंगे क्योंकि कई सारे जो सरकार के से जुड़ेवे दल हैं उनका विरोध गाउंव में ह हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग ये खड़या ट्रेक्टर पे ये सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए किसाम संगत्रों को अपने आंदोलन पर दियान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन हमारे साथ में हैं तो कुल मिलाकर के अर्फिता आशुतोष और राजीव ये जो यहाप पर ट्रेक्टर पर हम इस समय चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मांग तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब पारे हैं तो यह देली की तरफ जांस 109 किलोमेटर और की आपको बॉर्ट दिखाते हैं पहले दिली के चलौ एप करें कि हैं से 199 किलोमेटर का बोड दिखारा है जो मिल का पत्तर हैme 5109 किलोमेटर दिखारा है तो अगर ज़रूरत पड़ी तो 169 किलोमीटर नहीं दूर है आते दिल्ली बेंदे कि अभी पूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफतार बी बढ़ा दिये दिल्ली की तरफ को हमारे ट्रेक्टर बहुत मजबुती से चले एए हैं ऐसा क्यों हो पंजर जमीन हो तो four by four काम करें बढ़ें प्री करें तो four by four तो तो और एक कतार में जो आपको हम इसमें कटार दिखा सकते हैं कि ट्रेक्टरों की कतार यह जो दिल्ली को जोड़ने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इसमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरही के से बंद है और आखे इस टिकेट खुद स्टेरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नेत्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहाँ सीधे बॉर्डर पे और दिल्ली एक सोट किरो मिटर यह लिखना हो ना बोर्ड दिखाओ आपके कैमरा बढ़िया देखता है नहीं आज तक का कैमरा है वो दुनिया देखती है तो बिलकुल मैं य दिल्ली की दूरी है यहाँ सामने बोर्ड लगा हुआ है वह 169 किरो मिटर दिखा रहा है तो यह तस्वीर है यह प्रदर्शन की तस्वीर और यह कह रहे हैं कि दिल्ली अभी नहीं जा रहे है लेकिन दिल्ली दूर भी नहीं है तो दिल्ली हम जाने से संकोच भी नहीं करें मर्क लेकिन बहुत कह रहे थे किसानों ने कहा था कि ट्राफिक कोई दिक्कत नियोंगे लोगों को दिक्कत नियोगी लेकिन वहाँ तु ऐसा लगता है कि पूरा मार्क बाद सब्सक्राइब निए चिनल वालों को जोरू हो लुगी किसी को कोई दिक्कत नहीं तो होगी ने एक दास्ता अगर बंद है तो देखो कितना बढ़ा चला देखो पटापट चला रास्ता हम रास्ते जाम नहीं करते हैं हम इने दिखाते हैं कि हम सड़क पगड़े हमको भी देखो परदसन क्या होता है परदसन ही होता है कि लोग आते जाते लोग देखें यह नया ट्रेंड है रास्ते जाम करने की जोरुती नहीं खोलो तो इनका खाने पीने का बंडारा का इंद जाम करो दिली का देखो खाली प नहीं गई तो इसी तरीके से रोका जा सकता है दिल्ली का रास्ता सरकार का रोका है रास्ता का रास्ता तो सरकार के खिलाब चलाएंगे और कहीं के खिलाब चलाओंगे आंदोलन चुनाव है ना तो चुनाओं के वक्त भी कहेंगे क्या कि अब इस हमें ज्यादा सरकार के हाथ था आप मड़नागे उल से मोट वो तो सब जंता को पता है यह को καिना कर ना सब पता है रख लगनाष तो आपका है तो आप तो गाइडेंस देंगे ने क्या करेंगे घ् halfway इता जंस आज तक के सारे दर्शक देख रहे हैं लाखों करोडों दर्शक देखते हैं तो उनको भी तो बताएंगे आप हाँ वे देखुजा सरकार क्या क्या कर रही हो देखुजा सब पर वार सब पाएगा यह गुल मिला करके कह रहे हैं कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी ज़रूरत नहीं है तो इशारा साफ है कि आने वाले समय में रणीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनावा आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीक है कुनाल फिराल जुड़े रहेए फोरण आपका रूख करेंगे और जेवर में भी ट्रक्टर यात्वा निकालने के कोशिश थी ट्रक्टर मार्च को वाँ पर रूख लिया गया अपने सयोग आशितोश मिश्रा की एक रिपोर्ट दिखाते हैं जेवर से देखे पश्ची मुत्र प्रदेश के सैकड़ों किसान इस समय सड़कों पर है रिट्रक्टर मार्च की तस्वीरे आपको यूरोप की याद दिला रहे होंगे वहाँ भी किसानों का अंदोलन कई देशों में चल रहा है लेकिन एक तरफ पंजाब और हर्याना की सीमा पड़टे किस तो दूसरी तरफ सड़कों पर ये ट्रक्टर मार्च की तस्वीरें यहाँ इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारत चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया भर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारती किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्योंकि उसके उपर बाज़ता हो जाएगी फ्री कितानों को या यूं समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल्ड ट्रेड ऑगनाजिशन क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान यूनियन जैसी जो कुछ किसान नेता है वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर को हाइवेस पर हडा किया है आके बढ़ने की कोशिश कर रहे थे और यह सीधे तॉट पर उनका कहना है कि उनकी मांगों को माना जाना चाहिए यह चार तस्पीरें पर आपको दिखा रहे हैं अम्रसर संग्रूर मोहाली और ग्रेटर नॉइडा की जहां पर ट्रेक्टर के सा यह किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए कि कुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जुट चुके राकेश टिकैत उनके साथ मौजूद है कुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉर्डर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाइवे इस पर ट्रैक्टर उतारा गया है नाकेश यह बताइए कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाइवे पर क्या संडेश देना चाहें संडाखंड मुखेू कि बिल्ली जब चाहेगा जब आ या यह हाई वेइ भी दिल्ली की है सरकार बात्चीत से समख रान निकाल ले दिल्ली पहले भी आये डिल्ली जो रतों होगी फेरा जायेंगे लेकिन हबाघ यह किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप कि याप क्या 5000 दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव हैं इसलिए ापकी मंझा पर भी सवान है जो वाल है अरव messedork Day कि नहीं जा रहे हैं लेकि दिल्ली जाना तो beispielsweise सबस्थ दिल्ली के चुनाव हम जा रहे हो तो 14 मार्चक प्रोग्राम में एक बगाएर ट्रेक्टरों को आपने मोड करके रखा हुआ है यह आपका बस यह में कहना है क्या कि हम जरूरत परी तो जाएंगे अभी जाने की त्यारी नहीं है जब जाना होगा तो चले जाएंगे लेकिन कई सारे संगठन इसमें हर्याना बॉर्डर पे पंजाब हर्याना बॉर्डर पर भी बैठे हुए उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो यह बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े सेयुक्त मोर्चा कि यह कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हर्याना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हर्याना की सड़कों पर आज टेक्टर है वाब है और उनक का मुँमेंट है और चला हुआ है उनकी कर क्योंकि कई सारे जो सरकार के से जुड़े हुए दल है उनका विरोध गाउओं में हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग ये खड़ा ट्रेक्टर पर ये सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पोलिटिक से दूर रहना चाहिए किसान संक्ठन को अ समय चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मांग तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहे तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी दिल्ली 159 वो सामना आप बोड देखोगे 169 किलो मिटर है आपको बोड दिखाते हैं पहले द किनो मिटर ही दूर है आते दिल्ली तो हम कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफ्तार भी बढ़ा लिए दिल्ली की तरफ को हमारे ट्रैक्टर बहुत मजबुत्ती से चले हैं ऐसा क्यों कि बंजर जमीन हो तो फोर भाई फोर काम करें दिल्ली के बेरिया को एक कतार में लगाया हुआ है और एक कतार में जो आपको हम इसमें कतार दिखा सकते हैं कि ट्रैक्टरों की कतार यह जो दिल्ली को जोडने वाली हरिद्वार दिल्ली हाइवे है उसके ऊपर इसमें खड़ा है एक तरफ ट्रैफिक पूरी तरहिके से बंद है और आखे केरिंग को हाथ में थामे हुए इसका नेत्रित तो कर रहे हैं तो यह तस्वीर यहां सीधे बॉर्डर पे और दिल्ली यह लिखे आओ ना बोर्ड दिखाओ आपके कैमरा बढ़िया देखता है आज तक का कैमरा है वो दुनिया देखती है बिल्कुल मैं यहां से दिखाना चाहूंगा कोशिश करेंगे हमारे कैमरा में जो अविस्येक है अलांकि ट्रैक्टर पर है तो वो दिखाएंगे कि जो दि दिल्ली अभी नहीं जा रहे है लेकिन दिल्ली दूर भी नहीं है तो दिल्ली हम जाने से संकोच भी नहीं करेंगे लेकिन बहुत कह रहे थे किसानों ने कहा था कि ट्राफिक की कोई दिक्कत नहीं होगी लोगों को दिक्कत नहीं होगी लेकिन वहां तो ऐसा लगता है कि प नहीं हो रही है यह वहाँ नोएड़ा पेटे हुए उसमें दिक्त चैनल वालों कुझ रूरी होगी किसी को कोई दिक्कत नहीं दिक्त तो होगी ना एक दास्ता अगर बंद है तो देखो कितना बढ़िया चला देखो पटा-पट चला रास्ता हम रास्ते जाम नहीं करते हैं दिली के देखो खाली पड़ा पूरा ट्रेफिक यह कहना है कि एक तरफ से ट्रैफिक चल रहा है एक तरफ ट्रैफिक जाम अब एक तरफ ट्रैक्टर खड़े है तो इसलिए लोगों को दिक्कत नहीं है लोगों को यह दिखाने की कोशिश है कि अगर किसानों की नहीं मानी तो इसी तरीके से रोका जा सकता है ड्ली का यह क्युंगर तो संक किराफ चलाएंगे और कहेंकि चुनाओं के वक्त भी कहेंगे कि अब इस हमें ज्यादा जादा को पता है इसको क्या करना सबताये आक देंगे चाल आवगी बडाव नोंगे मैं आज तक कि सारे दर्शक देख रहे हैं लाकों करोडों दर्शक देखते हैं तो उनको भी तो बताएंगे आप आवे देखुजा सरकार क्या क्या कर रही हो देखुजा सब पर वार सब पाएगा यह गुल मिला करके कह रहे हैं क्या कि जो हमें बताना है वक्त आने पर लोगों को बताया जाएगा समर्थकों को बताया जाएगा अभी जरूरत नहीं है तो इशारा साफ है कि आने वाले समय में रनीती बदल भी सकती है 14 मार्च को दिली में पंचायत भी रामलीला मैदान में बुलाई गई है तो जैसे जैसे चुनावा आते जाएंगे ये जो किसानों का अंदोलन है वो भी अलग अलग ने तोर तरीकों से आगे भरता जाएगा ठीके कुनाव फिराल जुड़े रहे हैं फॉरण आपका रूख करेंगे कि सीमा पड़टे किसान तो दूसरी तरफ सडकों पर ये ट्रैक्टर मार्च के तस्वीर हैं यहां इनकी मांग दरसल सिर्फ MSP की गयारेंटी के लिए कानून नहीं है बलकि मांग है कि भारत विश्व व्यापार संगठन से और जो फ्री ट्रेड अग्रिमेंट है उससे बाहर हो जाए ताकि भारतिय किसानों के हितों को बचाया जा सके दरसल दुनिया का हर देश जो प्रतनिधित्व करता है जो सदस्य है वर्ल्ट ट्रेड और्गनाइशन का उसकी अपनी बाध्यताएं हो जाती है जब खासकर फ्री ट्रेड की बात होती है ताकि बेरोक टोक जो है बाजार चल सके बाजार का संतुलन बना रहे और दुनिया अबर में जो खाद्यान है उसकी कीमतों का संतुलन भी बना रहे लेकिन भारतिय किसानों को ऐसा लगता है कि अगर भारत कहीं न कहीं किसानों के हितों के खिलाब जाता है और क्युकि उसके ऊपर बाध्यता हो जायेगी फ्री ट्रेड अग्रीमेंटके और विश्व्यापा निकाल रहे हैं हाला कि ज्यादा दर देश के किसानों को या यू समझे कि शायद 95 प्रतिशत कितानों को देश को पता भी नहीं होगा कि वर्ल ट्रेड ऑगनाजिशन क्या है फ्री ट्रेड अग्रिमेंट क्या है और इन चुनोतियों के बीच भारती किसान यूनियन जैसी जो क कुछ किसान नेता हैं वो अपने समर्थों के साथ सड़कों पर हैं ट्राक्टर परेड निकाल रहे हैं और फिल्हाल यह तस्वीरें गौतम बुद्नगर की यमना एक्सप्रेस्वे के पास लोकेंदर के साथ मैं आश्य दूश्मश्रा आज तक किसान जो है वो पहुच रहे हैं अपने प्रदर्शन को अपने विरोध को जताने के लिए कि कुमार कुनाल हमाई सायोगी इस वक्त जो चुके राकेश टिक है तो उनके साथ मौजूद है कुमार कुनाल पर पूछिए आगे कि उनकी योजना क्या रहने वाली बिल्कुल अर्पिता इस समय हम उतराखंड उतर प्रदेश बॉडर पर है और यहाँ पर जो एक सांकेतिक ट्रैक्टर मार्च है आपको बताएं कि सारे कि सारे जो भी हाईवे नेशनल हाईवे उस पर ट्रैक्टर उतारा गया है राकेश यह बताएं कि क्या आगे की योजना है यह जो ट्रैक्टर उतार करके हाईवे पर क्या संदेश देना चाहते हैं कि किसान दिल्ली जब चाहेगा जब आ जाएगा यह आईवे भी दिल्ली के हैं सरकार बाचित से समधान निकाल ले दिल्ली पहले भी आए दिल्ली जो रत होगी फेर आ जाएंगे लेकिन हमारा यह है कि किसान को भी दुखी करो और क्यों अपने आप भी हो यह आपको छेतावनी दे रहे हैं सरकार को क्योंकि चुनाव है इसलिए आपकी मंच्छा पर भी सवाल उतना है तुखी कि दिल्ली जाना होगा तो चल जाएंगे छुनाव में था पहले हम जा रहे हैं हमारा तो आप तो 14 मार्च का प्रोग्राम में एक दिन का है बगएर ट्रेक्टरों के बगएर उसका है अभी आपके हाथ में इस ट्रेक्टर की स्टियरिंग भी है और हम अगर हम कहें तो दिल्ली की तरफ चल रहे हैं लेकिन कई सारे संगठन इस समय हरियाना बॉर्डर पे पंजाब हरियाना बॉर्डर पर भी बैटे हुएं उनके साथ आप दिखाई नहीं दे रहें तो ये बात होती है क्या कि आप अलग थलग तो नहीं पड़े हुए सेयुक्त मोर्चा किये कोल है कि हम एक बार हाईवी पर टेक्टर लगाएंगे जो उनके साथ में हुआ है वो गलत हुआ है जिस तरह से हरियाना पुलिस ने सरकार ने करा है वो गलत है और आज भी आप देखोगे कि हरियाना की सड़कू पर आज टेक्टर है वाब है और उनका मुमेंट है वो चला हुआ है उनकी कमेटी है वो सरकार से बाचीत कर रही है तो हमारा यह है कि सरकार अपना बाचीत करें उस कमेटी से भी बात करें जो चिज्जे हैं उसका समधाद निकाल ले है लाठी गोली से आप किसान को दबा नहीं सकते है अगर सरकार नहीं मानती है या कुछ नहीं करती है तो आगे क्या आपकी रणीती है केम का अपना प्रोग्राम है अम 14 तारिक को हमारी मिटिंग है 14 तारिक को अपने फैसले लेंगे हम क्यूंकि अब तो चुनाव आगे आप कुछ होना नहीं है पॉलिटिकल विरोध भी करेंगे क्योंकि कई सारे जो सरकार के से जुड़े हुए दल है उनका विरोध गाउँ में? हमारा कुछ नहीं है क्योंकि हमारे साथ में जो लोग ये खड़ाज टेक्टर पे ये सरकार को भी वोट देने वाले लोग भी हैं तो हम पॉलिटिक से दूर रहना चाहिए किसान संग्ठन को अपने आंदोलन पर दियान देना चाहिए बहुत लोग हैं कि वो सरकार को वोट देंगे लेकिन आंदोलन हमारे साथ में हैं तो पुल मिला करके अरफिता आशुतोष और राजीव ये जो यहाँ पर ट्रैक्टर पर हम इस समय चल रहे हैं तो यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर सरकार नहीं मानती है इनकी मान तो रुख दिल्ली की तरफ का है जब चाहें तो यह दिल्ली की तरफ मोर देंगे जी दिल्ली 159 वो सामना बोड देखोगे 169 किलो मीटर है तो अगर जरूरत पड़ी तो 169 किलो मीटर ही दूर है आते दिल्ली तो हम कभी भी कूच कर जाएंगे और अपनी ट्रैक्टर की रफ्तार भी